नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं तेज और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आखिर क्या है इनकी कुंडली का सच? कौन से ग्रह हैं इनकी अपार सफलता के पीछे और कौन से ग्रह हैं इनकी भयंकर मुश्किलों के पीछे? आज बात करेंगे आसाराम बापू के बारे में। ये समझने की कोशिश करेंगे कि किन सितारों ने आसाराम बापू को दुनिया भर में मान सम्मान दिलाया। चलिए सबसे पहले यही समझते हैं कि आसाराम बापू की कुंडली की खास बातें क्या हैं। देखिए, जो हमारे पास इनका विवरण उपलब्ध है उसके आधार पर अगर हम कहें तो इनकी कुंडली बनती है मिथुन लग्न की और धनु राशि की। अब देखिए, मिथुन लग्न ऐसा लग्न है जो बहुत प्रखर माना जाता है, बहुत ताकतवर माना जाता है और मिथुन लग्न के लोग अमूमन दूसरों को बहुत जल्दी प्रभावित करते हैं, बहुत जल्दी इन्फ्लुएंस पैदा करते हैं और वो ताकत यहां पर लग्न से आप देख सकते हैं। सप्तम भाव में चला गया चंद्रमा, राशि हो गई धनु। धनु राशि बहुत ताकतवर मानी जाती है, खास तौर से पराक्रम के मामले में, साहस के मामले में, शक्ति के मामले में, अपनी बात को रखने के मामले में। इसलिए मिथुन लग्न और धनु राशि का जो कॉम्बिनेशन है वही इनके लिए बहुत ज्यादा ताकतवर है, बहुत ज्यादा अच्छा है। अगर इनकी कुंडली का एकादश भाव देखें तो वहां पर मेष राशि है और वहां पर जो खास चीज है वो वही मौजूद है, सूर्य और बृहस्पति का कॉम्बिनेशन है। बृहस्पति और सूर्य के योग को हम गुरु आदित्य योग कहते हैं और गुरु आदित्य योग का एकादश स्थान में पाया जाना यह बताता है कि व्यक्ति धर्म के क्षेत्र में या राजनीति के क्षेत्र में अपूर्व सफलता प्राप्त करेगा। और आसाराम बापू ने सूर्य और गुरु की युति की वजह से धर्म के क्षेत्र में भयंकर सफलता प्राप्त की है। कथावाचक के तौर पे, प्रवचन देने वाले के तौर पर इनका नाम और यश केवल भारत में ही नहीं है, दुनिया भर में फैल गया। और धर्म के क्षेत्र में जाने के पीछे जो ग्रह जिम्मेदार है वो सूर्य और बृहस्पति ही हैं, जो इनकी कुंडली के इलेवेंथ हाउस में एकादश भाव में विद्यमान हैं। बृहस्पति का प्रभाव है इनकी कुंडली में, पंचम भाव को गुरु देख रहा है, तृतीय भाव को देख रहा है गुरु, सप्तम भाव पर चंद्रमा को भी देख रहा है। बृहस्पति का इतना ज्यादा शुभ प्रभाव होना यह बताता है कि आपका संबंध डायरेक्टली इनडायरेक्टली धर्म से कहीं ना कहीं होगा, क्योंकि बृहस्पति का मतलब होता ही है धर्म। धर्म के क्षेत्र में या धर्म संबंधी कार्यों के क्षेत्र में आप बहुत सारा नाम यश प्राप्त करते हैं, क्योंकि बृहस्पति इनका बहुत ही ज्यादा प्रभावशाली है। इलेवेंथ हाउस में है, मंगल के घर में है और चंद्रमा से पंचम भाव में विद्यमान है। अद्भुत है बृहस्पति। और शुक्र इनका वर्गोत्तम है, नवमांश में भी और लग्न में भी सेम राशि में बैठा हुआ है। शुक्र का वर्गोत्तम होना और बृहस्पति का इतना ज्यादा मजबूत होना इनके अद्भुत प्रसिद्धि का कारण है। और यकीन मानिए ये प्रसिद्धि अभी भी कोई बहुत ज्यादा कम नहीं हुई है। बहुत बड़ा समूह है, इनके भक्तों का एक समूह है जो इनके पीछे भाग रहा है, अभी भी है, काफी है।
तो ऐसा नहीं कह सकते कि बृहस्पति का प्रभाव कमजोर है, शुक्र का प्रभाव कमजोर है, जिसकी वजह से इनकी पॉपुलैरिटी में कमी आ रही है। नहीं, जो इनके भक्त हैं वो आज भी इनके पीछे दौड़ रहे हैं और जिनके लिए आसाराम बापू आसाराम बापू पहले थे, उनके लिए आसाराम बापू आसाराम बापू आज भी हैं। यानी इनके भक्त इनके प्रति पूरी तरह से समर्पित हैं और उसके पीछे इनकी कुंडली का बृहस्पति है और ताकतवर शुक्र है। लग्न कुंडली के अलावा हम सूर्य कुंडली और चंद्र कुंडली भी देखते हैं और सूर्य कुंडली और चंद्र कुंडली इनकी जरूरत से ज्यादा शक्तिशाली है, जरूरत से ज्यादा ताकतवर है। आसाराम बापू की कुंडली का जो प्रचंड राजयोग है वो चंद्र कुंडली से प्रकट होता है। इनकी चंद्र कुंडली को आप सामने रख के देखेंगे, आपको सारी कहानी समझ में आएगी कि कैसे एक व्यक्ति इतनी ज्यादा ऊंचाइयों को छू सकता है। यह बात आपको लग्न से समझ में नहीं आएगी। और चंद्रमा की इतनी ज्यादा ताकत की वजह से और चंद्र कुंडली के इतने ज्यादा प्रबल होने की वजह से इनको जीवन में इतनी ज्यादा सफलता प्राप्त हुई कि आसाराम बापू ने एक बहुत छोटे स्तर के कथावाचक से शुरुआत की थी और आज के डेट में देश विदेश में आसाराम बापू के जानने और मानने वाले हैं, क्योंकि चंद्रमा ने इनको अपूर्व सफलता प्रदान की है और साथ ही साथ सोने पे सुहागा बृहस्पति भी इनका बेहतर है। स्थितियां बनी हुई हैं। कुछ लोग कहते हैं कि कोई दिक्कत ही नहीं है, अनावश्यक इनको फंसाया गया है, वो तो बहुत सज्जन आदमी है, दिखाई दे रहा है। ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में, गोचर में राहु भी जहां बैठा हुआ है कन्या राशि में, वहां से इनके लिए लगातार समस्याएं दे रहा है। विवादों के थमने का सिलसिला समाप्त ही नहीं हो रहा। राहु एकक से एक इनके ऊपर आरोप लगवा रहा है। कभी कहवा देता है कि गवाहों के साथ ऐसा हो गया, कभी एक नया मामला सामने आ जाता है, कभी कोई आरोप लगा देता है, कभी कोई आरोप लगा देता है, कभी कोर्ट की तरफ से कोई आदेश आ जाता है, कभी ashram पे छापा पड़ जाता है। कुछ ना कुछ ऐसा होता रहता है जिसके लिए राहु जिम्मेदार है और ये समस्याएं एक एक करके पुरानी से पुरानी चीजें बाहर निकलती चली जा रही हैं। इसके लिए शुद्ध रूप से राहु ही जिम्मेदार है और राहु समस्याएं लगातार बढ़ाता चला जा रहा है। राहु इनके लिए कोई रास्ता नहीं दे पा रहा। अब क्या होगा इनका? क्या कभी इस मामले से बाहर आ पाएंगे या ऐसे ही जिंदगी बीत जाएगी? देखिए, ज्योतिष कहता है कि जनवरी 2016 के अंतिम समय में राहु अपनी राशि परिवर्तित करेगा और राहु ही इस तमाम ऊधम के पीछे जिम्मेदार है, तमाम कॉन्स्पिरेसी के पीछे, तमाम षड्यंत्र के पीछे, तमाम भ्रम के पीछे। इसलिए जनवरी 2016 के अंत में जब राहु अपनी राशि परिवर्तित करके सिंह राशि में जाएगा, तब इनका समय सुधरता हुआ दिखाई देगा। जनवरी 2016 के अंत में आप ये देख सकते हैं कि इनका समय धीरे-धीरे बेहतर होगा और 2016 में बहुत हद तक अपनी मुश्किलों से ये बाहर आते हुए दिखाई देंगे। एक-एक करके हर मामले से जनवरी 16 के अंत के बाद से इनकी चीजें लगातार बेहतर होती चली जाएंगी।
लेकिन यह पूरी तौर से तब ठीक होंगे जब शनि इनकी अपनी राशि में चला जाएगा। शनि इनकी अपनी राशि में जाएगा जनवरी 2017 में। जनवरी 2017 में शनि धनु राशि में प्रवेश करेंगे और वहां से हम ये कह सकते हैं ज्योतिष के हिसाब से कि आसाराम बापू अपनी सारी मुश्किलों से बाहर आ जाएंगे। लेकिन मोटे तौर पे अभी का वक्त कठिन है, जनवरी के अंत तक बेहद कठिन है और जनवरी के अंत के बाद से इनका वक्त बेहतर होना शुरू होगा और जनवरी 2017 के बाद से आप देख पाएंगे दोबारा से आसाराम बापू को प्रवचन देते हुए, दोबारा से अपने भक्तों के साथ समागम करते हुए और दोबारा से धर्म के उपदेश प्रदान करते हुए।